नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रजत अग्रवाल है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि हम कैसे GST CALCULATOR को यूज़ कर सकते हैं। साथ ही हम ये देखेंगे कि हम कैसे मैनुअल इनवॉइस को बना सकते हैं, वो भी फास्टली, जबकि हमें यहाँ पर डिफरेंट टैक्स रेट दिए जाते हैं। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले ये देखेंगे दोस्तों कि CASIO ने यहाँ पर जो पाँच रेट है GST टैक्स रेट्स की, वो हमें इनबिल्ट दे दिए गए हैं। यहाँ पर GST ज़ीरो के अंदर हमें ज़ीरो परसेंट टैक्स रेट मिलती है, GST वन के अंदर फाइव परसेंट मिलती है, GST टू के अंदर हमें ट्वेल्व परसेंट दी जाती है, GST थ्री के अंदर हमें एटीन परसेंट दी जाती है और GST फोर के अंदर यहाँ पर हमें ट्वेंटी एट परसेंट टैक्स रेट दी जाती है, जो कि हमारी इनबिल्ट है। अब दोस्तों सबसे ज़रूरी बात आती है कि क्या हम इस टैक्स रेट को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इन टैक्स रेट को बिल्कुल आसानी से चेंज कर सकते हैं। आपका ये कोई मैटर नहीं करता कि GST ज़ीरो के अंदर या वन के अंदर आपको फाइव परसेंट या ज़ीरो परसेंट ही रखना है। जो भी टैक्स रेट आप चाहते हैं वो आप इधर इनपुट कर सकते हैं। तो आइए सीखते हैं सबसे पहले कि हम टैक्स रेट कैसे चेंज करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको परसेंट बटन को लॉन्ग प्रेस करना है, यानी काफ़ी देर तक दबा के रखना है। तो आइए करते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा वर्ड दिया गया है जो कि है सेट। इसका मतलब ये है कि दोस्तों आपकी जो परसेंट रेट चेंज करने की प्रक्रिया है वो हमारी शुरू हो गई है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, आपको जो भी बटन को चेंज करना है, यानी जिस भी बटन को आपको चेंज करना है, मान लीजिए GST टू का जो टैक्स रेट है वो हम चेंज करना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप GST टू इनपुट करेंगे। तो आइए करते हैं GST टू। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो पुराना टैक्स रेट है जो कि ट्वेल्व परसेंट है वो आपको शो होगा। अब आपको जो भी टैक्स रेट इनपुट करना चाहते हैं, कोई भी टैक्स रेट, सपोज कीजिए मैं यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट इनपुट करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, यहाँ पर आप इनपुट कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं इनपुट करूँगा फिफ्टीन। अब आपने यहाँ पर अपना टैक्स रेट इनपुट कर दिया है। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको परसेंट बटन को इनपुट करना है। तो आइए करते हैं, हम एक बार परसेंट बटन दबाएंगे। तो आइए करते हैं। देखिए दोस्तों सिंपली आपने अपना टैक्स रेट चेंज कर लिया है। अब आप इसे चेक करना चाहते हैं तो आप वापस से अपना कैलकुलेटर ऑन कीजिए और GST टू को इनपुट कीजिए एक बार। तो आइए करते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पर पहले बारह परसेंट शो हो रहा था, लेकिन अब यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट शो हो रहा है। इसका मतलब यह है कि हमारा जो टैक्स रेट है वो चेंज हो गया है। तो अगला जो हमारा स्टेप आता है वो ये आता है कि हम कैसे मैनुअल इनवॉइस बना सकते हैं, जिसके लिए मैंने एक एग्जांपल आपके सामने रखा है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें पांच तरह के प्रोडक्ट दिए जाते हैं, उसकी हमें वैल्यू दी जाती है और उसकी टैक्स रेट दी जाती है। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर नेट वैल्यू निकालनी है, साथ में हमें टैक्स वैल्यू निकालनी है। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप हमारा ये है कि हमें यहाँ पर टैक्स माइनस और GST प्लस बटन को इनपुट करना है और इनपुट कर कर हमें कैलकुलेटर को GST प्लस के अंदर लाना है। तो हम यहाँ पर इसे इनपुट करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो कैलकुलेटर है लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे स्क्रीन पे तो GST प्लस लिखा आ गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो कैलकुलेटर है वो GST प्लस के अंदर आ गया है। अब सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो आपको जाननी चाहिए, जो आपको पूछनी चाहिए, वो ये है कि हमने यहाँ GST प्लस क्यों लिया है। दोस्तों यहाँ पर हमने GST प्लस इसलिए लिया है क्योंकि जो वैल्यू हमें दी गई है वो है ग्रोस वैल्यू। ये हमारी सेलिंग वैल्यू नहीं है दोस्तों, यहाँ पर हमें ग्रोस वैल्यू दी गई है जिसके अंदर हमें टैक्स रेट को जोड़ना है और जोड़ने के बाद हमारी सेलिंग प्राइस आएगी, यानी कि हमें जोड़ना है इसलिए हमें GST प्लस को इनपुट करना पड़ेगा। अगर यहाँ पर हमें सेलिंग वैल्यू दी गई होती तो हम यहाँ पर टैक्स माइनस का बटन इनपुट करते। तो आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने अपने कैलकुलेटर को GST प्लस के अंदर कर लिया है। अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो एक्स प्रोडक्ट है उसकी वैल्यू क्या है 100, तो हम यहाँ 100 इनपुट करेंगे और इसकी जो टैक्स रेट है वो 0% है। तो हमें यहाँ पता है कि GST प्लस ज़ीरो के अंदर 0% है, तो हम इसे इनपुट करेंगे तो हमारे को नेट वैल्यू पता चल जाएगी। अब नेक्स्ट प्रोडक्ट पे जाएंगे जो कि है वाई, उसकी जो वैल्यू है वन ट्वेंटी रुपीज़ है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपने कैलकुलेटर को टच नहीं करना है, यानी कि ऑन ऑफ कुछ भी नहीं करना, डायरेक्टली आप 120 इनपुट कीजिए और हमें टैक्स रेट हमें 5% दी गई जाती है। अब हमें पता है कि GST प्लस वन के अंदर 5% है, तो हम GST प्लस वन को इनपुट करेंगे तो हमें यहाँ नेट वैल्यू मिल जाएगी जो कि है वन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि अगर आप GST प्लस वन को एक और बार दबाते हैं तो हमें यहाँ पर इसकी ग्रोस वैल्यू मिल जाती है जो कि है 120। आप देख सकते हैं यहाँ 120 है और यहाँ पर भी 120 है। और अगर GST प्लस वन को एक और बार दबाएंगे तो यहाँ पर आपको टैक्स वैल्यू पता चल जाएगी, यानी कि छः रुपये इसकी टैक्स है। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा जो प्रोडक्ट आता है वो आता है Z, उसकी जो वैल्यू है वो है 200। हमें कुछ भी ऑन ऑफ नहीं करना, डायरेक्टली 200 इनपुट करेंगे। 12% टैक्स रेट है, यानी कि GST प्लस टू इनपुट करेंगे तो हमें यहाँ पर GST प्लस टू इनपुट करने के बाद दो सौ चौबीस रुपये मिल जाती है नेट वैल्यू। एक और बार दबाएंगे तो ग्रोस वैल्यू मिल जाएगी और एक और बार दबाएंगे तो हमें टैक्स वैल्यू मिल जाएगी। इसी तरीके से ए जो प्रोडक्ट है वो साढ़े तीन सौ रुपये का है, टैक्स रेट 18% है, यानी कि GST प्लस थ्री, इसे इनपुट करेंगे तो हमें नेट वैल्यू मिल जाएगी जो कि है चार सौ तेरह रुपये। एक और बार दबाएंगे तो हमें ग्रोस वैल्यू मिल जाएगी और एक और बार दबाएंगे तो हमें यहाँ पर टैक्स वैल्यू मिल जाएगी। इसी तरीके से बी प्रोडक्ट की जो वैल्यू है वो है चार सौ रुपये। हमें कुछ भी ऑन ऑफ नहीं करना, डायरेक्टली चार सौ रुपये इनपुट करेंगे। टैक्स रेट 28% है जो कि GST प्लस फोर के अंदर आती है, तो हम GST प्लस फोर इनपुट करेंगे, हमें पाँच सौ बारह रुपये मिल जाती है नेट वैल्यू। एक और बार दबाएंगे तो हमें ग्रोस वैल्यू मिल जाएगी और एक और बार GST प्लस फोर दबाएंगे तो हमें यहाँ पर G S, sorry, GST की जो टैक्स रेट है, टैक्स वैल्यू है, वो हमें मिल जाएगी। तो दोस्तों ये हमने अपना क्वेश्चन पूरा कर लिया है। अब आपको कुछ नहीं करना है, इस आंसर लेने के लिए सिर्फ एक बटन दबाना है जो कि है GST GT। आप जैसे ही इसे इनपुट करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो आइए करते हैं।
देखिए दोस्तों 1375 रुपीज़ आपका आंसर है, यानी कि नेट वैल्यू आपकी इतनी आएगी। एक और बार दबाएंगे GST GT तो आपको यहाँ पर ग्रोस वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि अगर आप पांचों प्रोडक्ट की ग्रोस वैल्यू जोड़ेंगे ना तो आपको ग्यारह सौ सत्तर रुपये मिलेगा। और अगर एक और बार दबाएंगे तो आपको टोटल टैक्स मिल जाएगा, यानी ये दो सौ पाँच रुपये जो है वो हमारी टोटल टैक्स है, यानी कि ये जो पांचों प्रोडक्ट का टैक्स है वो दो सौ पाँच रुपये है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर जीएसटी में आपको पता है कि हमें सीजीएसटी और एसजीएसटी दोनों देना पड़ता है और दोनों की जो परसेंटेज होती है वो इक्वल होती है। तो हमें क्या करना है, सिंपली आप कुछ नहीं करेंगे, आप डिवाइड बाय टू करेंगे और इक्वल्स टू प्रेस करेंगे, आपके पास जो आंसर आएगा वो एक तो होगा सीजीएसटी का और एक होगा एसजीएसटी का, यानी कि एक सौ दो रुपये पचास पैसे तो एसजीएसटी को देने हैं और एक सौ दो पॉइंट पचास ज़ीरो पैसे जो हैं वो हमें एसजीएसटी को देने हैं। तो इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से GST CALCULATOR का यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल आसानी से। और आपको दोस्तों, आप धीरे जैसे जैसे करेंगे आपकी स्पीड इंक्रीज़ हो जाएगी और आपको पता भी नहीं लगेगा कि मैंने कब आंसर निकाल लिया है। बहुत ही अच्छी चीज़ है दोस्तों, इसे ध्यान से देखिएगा वीडियो, आपको डिटेल में इसे समझ आ जाएगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। दोस्तों इस वीडियो में अगर हल्का सा भी डाउट हो ना दोस्तों, हल्का सा भी दोस्तों आप कमेंट ज़रूर कर देना, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर देने वाला हूँ। प्लीज़ इसको सीरियसली लीजिए, कमेंट करिए। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो शेयर ज़रूर कीजिए अपने फ्रेंड्स को या अपने रिलेटिव्स को करिए, ताकि उनको कभी भी GST CALCULATOR में दिक्कत ना आए। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा, तब तक के लिए शुभ रात्रि।